क्या सुच रही हो जो बच्पन से आज तक अनात हो और आज उसे मा मिल जाए डरती हूँ शायद माने मुझे ना पसंद कर दिया तो मुझे मेरे प्यार पर और मेरी मा को मेरे विश्वास पर पूरा भरोसा है मेरे विश्वास पर आज तक अनात है पटवारी यह जगे काफी खुब्सूरत है हमें पसंद है जिसकी भी हो उसे कह दो यह जमीन हमने खरीद ली पटवारी वो गारी जो वहां खड़ी है बहुत खुब्सूरत है हमें पसंद है जिसकी भी हो उसे कह दो हमने खरीद ली यह गाड़ी हमारी है और यह समीन मेरी है तो बिकाव नहीं तुम हमारी दाकत पाजमा रहे हो हमें छीनना भी आता है यह तो वक्त ही बताएगा के कौन किससे क्या चीनता है इतनी जल्दी डर गई तो उमर भर निभावगी कैसे प्यार तो कर बैठी लेकिन इसका अंजाम क्या होगा यह तो मैंने सोचा ही नहीं हो सकता है मैं यह प्यार निभाना सकूँ निभाना ही सकती तो यह रिष्टा जोड क्यों रही हो खिलवार करने के लिए बदा करके तोड़ जाने के लिए तुम्हारे प्यार की गहराई को आजमा रही थी देखना चाहती थी कि कल अगर हालात के सामने मेरे कदम डगमगाए तो क्या तुम मेरी महबद को गिरने दोगे क्या संभालोगे तुम्हारे प्यार का जुनून अब मेरी महबद का इम्तिहान बन चुका है अब यू अजे अब यू वो हराम जादा हमारी हुकूमत का अपमान करके कालिक पोच किया हमारे मूपर और आप कहते हैं कि सब्र करो क्यों भाई दाप इसका जवाब तो हम देंगे और अपने ढंग से देंगे कब देंगे कब जब वो हमारी इज़त की धज्या उड़ा चुका होगा तब इस सांदान की इज़त की धज्या तो वो पहले से उड़ा चुका है रमा को अपने प्यार के जाल में फांस कर रुमेश अगर ये जूट निकला तो तेरे जिसम से खून की जगा बारूत पहेगा ये गोलियों उसके लिए बचा के रखिये जो आपकी इज़त से खेल रहा है मुझ पे जाय करने से कोई फाइदा नहीं रमा इस घरानी की इज़त और मेरी होने वाली मंगेतर इस वक्त उसी हरामजाते के घर में रंग रलिया मना रही है और इस महल की शान और शौकत को उसे पेरों तले रौंद रही है मा देख तुझे मिलने कोन आया है रमा मा मा जी जग जग जीओ बेटी बिलकुल चांद कर टुकड़ा है ऐसी बहुत किस्मत वालों को मिलती है लेकिन समझ गया मा तुम्हारा डर राजा साहब है और मेरी हिम्मत तुम हो लेकिन बेटे राजा साहब जीते जी इस रिष्टे को मंजूर नहीं करेंगे मा ये रिष्टे भकवान बनाता है न मा तुम समझते क्यों नहीं कहीं तुमारी जित और उनका आहंकार खुन की नदिया न भादे मा मुझे वो भी मन्जूर है ठीक है जब तुम दोनों ने एक होने का फैसला कर ही लिया है तो मेरी दुआएं हमेशा तुमारे साथ रहेंगी जी तुचाता है आज ही तुझे दुलन बना कर इस घर में लियाओ मगर भाबी एक मिनिट भाईया काना एक प्राब्लम है उनका कहना है कि जब तक मैं इस घर से दफाना हो जाओ वो शादी नहीं करेंगे ठीक ही तो कहा है तुमारे भाईया ने ओ भाबी आप भी भाईया की बातों में आ गई प्राब्लम है तेवाई प्राब्लम है झाल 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 रहा आज तक किसी की भी हमारी आख में आख डाल कर देखने की हिम्मत नहीं हुई आज तक किसी ने हमारे खानदान की आप रूपर हाथ नहीं डाला आज तक किसी ने हमारी हुकूमत को ललकारने की जुरत नहीं की आज तक ऐसा नहीं हुआ जो कभी नहीं हुआ वो चलो आज हो गया हमोश और नजरे चुका के बात कर शायद तु भूल गया कि हम लोग कौन है आप सिर्फ उस लड़की के ताउ हो जिसे मैं प्यार करता हूँ अच्छा हुआ आप लोग यहां आगे वैसे भी लड़की वाले ही रिष्टा लेकर आते हैं तु रिष्टा जोड़ेगा हमारे खान दान से तु हमारे दर्मियान के इस फासले को मिटाने के खाब देख रहे तु प्यार हर फासले को मिटा देता है कभी नहीं हो सकता सारी उंपर कोशिश करता रहे तो भी यह फासला दूर नहीं हो सकता हम तुम दुनों को एक नहीं होने देंगे देवा मैंने ही चाहता कि हमारे बीच कोई खुन खराबा हो रमा और मैं एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और हमें एक होने से कोई रोक नहीं सकता मैं मेरी अमानत आपको सुथ रहा हूँ आप रमा को लेने आये हैं ले जाइए मैं उससे लेने आऊँगा पराद लेकर अजे अजे तुम? हाँ, वही अभागन जिसके श्राप का पहला कहर आज तुम पर टूटा है जिसके आजियों की पहली बूंद तैजाब बनकर आज तुम पर बर्सी है मेरे कलेजे से निकलीवी हाई तुम सब को बर्बाद करके छोड़ेगी तेरे दमाचे में वो दम नहीं रा रणबीर एए, एक क्या रहे हो जोर लगा के पेर कोटाओ जोर लगा कर तो तुम यहां से चले ही जाओगे मगर उस तुफान का मुकाबला कैसे करोगे क्यों तुम्हारी महल के दर्वाजे पे दस्तत दे रहा है जाओ अरे जाओ जाओ राजा सहाब तुम हार जाओगे हार जाओगे जाओगे जाओगे